लो आ गया Uttarakhand board के लिए भी एक बहुत बड़ा अपडेट। एंड Uttarakhand board के स्टूडेंट्स भी बोल रहे थे सर Uttarakhand board का भी अपडेट दीजिए। एंड Uttarakhand board का अपडेट है कि इस बार आपका क्लास टेंथ आपको पता है रद्द हो चुका था, उन्होंने रद्द कर दिया था बोर्ड में। एंड क्लास ट्वेल्थ का जो एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन कर दिया है। तो अब आज इस वीडियो में बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ का एग्ज़ाम कब होगा। एंड सेकेंड थिंग हम बात करेंगे कि क्लास टेंथ को किस तरीके से प्रमोट किया जाएगा। तो यहाँ पे देखो, हाजिरी मासिक परीक्षा के नंबर पर तय करेंगे हाई स्कूल का रिजल्ट। जो भी आपका अटेंडेंस है और जो भी आपका मंथली एग्जाम्स हुए थे स्कूल खुलने के बाद, तो उसी के आधार पर, उसी के बेस पर यहाँ पे आपको प्रमोशंस मिलेगा नेक्स्ट क्लास में, क्लास इलेवेंथ में। तो देखिए किस आधार पर नंबर्स मिलेंगे आपके। तो अगर हम बात करें तो 2 नवंबर 2020 को स्कूल खुलने के बाद से छात्र छात्राओं की स्कूल में हाजिरी और उसके बाद अर्धवार्षिक या प्री बोर्ड परीक्षा और मासिक परीक्षा के विषय पर प्रदर्शन एंड स्कूल बंदी के दौरान किए गए नए प्रोजेक्ट या प्रयोग, प्रोजेक्ट वर्क आदि। वर्ष 19-20 में नबी कक्षा में उपस्थिति और सालाना परीक्षा का रिजल्ट, स्कूल पर आंतरिक मूल्यांकन, प्रोजेक्ट वर्क और प्रैक्टिकल के नंबर। तो स्कूल स्तर पे जो भी आपके इंटरनल असेसमेंट हुआ है, जो भी आपके प्रैक्टिकल्स हुए, उनके नंबर्स मिलेंगे आपको 20 मार्क्स के, वो नंबर्स मिलते हैं। बाकी जो 80 मार्क्स आपको मिलेगा वो आपका प्री बोर्ड का रिजल्ट उसके बिहाफ पे मिलेगा। एंड उसके बाद आपका यहाँ पे नंबर्स मिलेंगे, आप कितने दिन स्कूल गए उसके बिहाफ पे भी आपको मार्क्स मिलेंगे। उसके बाद क्लास नाइन्थ का जो आपका रिजल्ट है, तो क्लास नाइन्थ के रिजल्ट के बिहाफ पे भी आपको कुछ मार्क्स मिलेंगे। तो 80 मार्क्स को वो डिवाइड करेंगे, जैसे 10 मार्क्स आपके अटेंडेंस पे हो गए, 20 मार्क्स आपका सिंपली मान लेते हैं कि आपका मासिक परीक्षा के उस पर हो गए, 30 या 40 मार्क्स आपके प्रोजेक्ट वर्क के हो गए, ठीक है ना। इस तरीके से मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन होगा और उस मार्क्स के, उस डिस्ट्रीब्यूशन के आधार पे आपको यहाँ पे क्लास टेंथ में मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। और अगर हम बात करें क्लास ट्वेल्थ की, तो बेटा क्लास ट्वेल्थ की अभी तक कोई ए, मतलब यहाँ पे डिसीजन नहीं लिया गया है। तो जो नीता तिवारी है सचिव विद्यालय शिक्षा परिषद की, उन्होंने कहा कि बारहवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षा को लेकर 1 जून के बाद की स्थिति को देखते हुए निर्णय लिया जाना है। मतलब डिसीजन आपका 1 जून के बाद में आएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे अगर हम बात करें इंटर की, इंटरमीडिएट की परीक्षा जो है यहाँ पे बोर्ड कराने के लिए बहुत ज़्यादा गंभीर है। आप यहाँ पे देखेंगे न्यूज़ यहाँ पे पढ़ेंगे, जिस प्रकार संक्रमण की गिरावट आ रही है उसे इंटरमीडिएट की बोर्ड परीक्षा को कराने के लिए सरकार गंभीर है। तो आप ये मान के चलिए बेटा क्लास ट्वेल्थ के जो एग्जाम्स हैं वो होंगे, डेफिनेटली होंगे, और इसके लिए बोर्ड प्रिपरेशंस भी कर रहा है कि किस तरीके से एग्जाम्स कराने, मेन सब्जेक्ट के एग्जाम कराने या सारे सब्जेक्ट के एग्जाम कराने, इस पर डिसीजंस लिया जा रहा है, ठीक है। तो क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट अभी अपनी प्रिपरेशंस को रखें और क्लास इलेवन सॉरी टेंथ के जो स्टूडेंट्स हैं वो आप अब क्लास इलेवन की प्रिपरेशंस को स्टार्ट कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट बच्चे इस बार यूके बोर्ड में पास हो जाएंगे। तो अगर हम बात करें यू क्लास ट्वेल्थ, तो क्लास ट्वेल्थ का जो एग्ज़ाम है बेटा हम मान के चलते हैं कि जून के लास्ट में हो सकता है, जून के अंत में जो है आपका एग्ज़ाम हो सकता है या जुलाई के फर्स्ट में आपका एग्ज़ाम्स हो सकता है। तो देखते हैं जैसे भी अपडेट्स आएगा हम आपको अपडेट्स देते रहेंगे। तो लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं। और आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। चलिए फिर मिलते हैं ऐसे एक इंटरेस्टिंग एंड जानकारीपूर्ण वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।